Hello my dear students, I am G D Pandey. I teach mechanical engineering on Make My Career. प्यारे बच्चों, आज डेमो की श्रृंखला में हम आपके लिए छठा वीडियो लेकर आए हैं और ये छठा वीडियो का जो टॉपिक है वो है very very important heat transfer. इसके पहले जो पांचवा वीडियो था वो वर्क ट्रांसफर पे था। वर्क ट्रांसफर भी एनर्जी इंटरेक्शन है और हीट ट्रांसफर भी एनर्जी इंटरेक्शन है। लास्ट वाला वीडियो अगर आपने देखा होगा तो उसमें एनर्जी इंटरेक्शन के अंतर्गत हम लोगों ने वर्क ट्रांसफर की बात की थी। इस वीडियो में हम हीट ट्रांसफर की बात करने जा रहे हैं। हालांकि मैकेनिकल इंजीनियरिंग में एक अलग से सब्जेक्ट भी होता है हीट ट्रांसफर। हम उस पर भी चर्चा करेंगे कि जब हम थर्मोडायनामिक्स में ऑलरेडी हीट ट्रांसफर पढ़ रहे हैं तो फिर अलग से हीट ट्रांसफर नाम का सब्जेक्ट पढ़ने की ज़रूरत क्या है। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि इस वीडियो के बाद इससे कंसर्न्ड किसी भी क्वेश्चन को लगाने में आपको डिफिकल्टी महसूस ना हो। तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और एक पेन कॉपी लेकर बैठिए, पूरा नोट्स बनाएंगे तो आपको JE एई परीक्षा के सारे प्रश्न बड़े आसानी से निकल जाएंगे। तो सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि हीट ट्रांसफर होता क्या है या हीट क्या होता है। हमने आपको लास्ट वाले वीडियो में बताया था, हम यहाँ एक बार आपको फिर से बता दे रहे हैं कि अगर हम एनर्जी को डिवाइड करें, अगर हम एनर्जी को डिवाइड करें तो एनर्जी दो टाइप के हो सकते हैं, एक एनर्जी इन ट्रांजिट और एक एनर्जी इन स्टोरेज। इधर हम लोग क्या लिख सकते हैं, energy in transit, energy in transit और एनर्जी इन स्टोरेज। इसके पहले वाले वीडियो में डिटेल में बात की गई है, इसलिए मैं यहाँ शॉर्ट में कर रहा हूं। और अगर एनर्जी इन ट्रांजिट पे बात किया जाए तो ये दो टाइप के होते हैं, एक होता है हीट, एक होता है वर्क और एक होता है हीट। पिछले वाले वीडियो में हम लोगों ने वर्क के बारे में बात कर लिया था, अब हम हीट के बारे में यहां पर बात करने जा रहे हैं। तो बेसिकली हीट है क्या? Heat is defined as the form of energy. Heat भी एक प्रकार की ऊर्जा है, हीट भी एक प्रकार की एनर्जी है। कैसी एनर्जी है? एनर्जी इन ट्रांजिट है कि एनर्जी इन स्टोरेज है? एनर्जी इन ट्रांजिट है। एनर्जी इन ट्रांजिट से हमारा मतलब है कि ये किसी सिस्टम को आप ट्रांसफर कर सकते हैं। You can supply the heat to a system और you can reject the heat from the system. So heat, heat is what? Heat is what? It is the kind of energy, it is the form of energy. ये किस प्रकार से अलग है वर्क से, जरा जानते हैं। That is transferred across the boundary, ये किसी सिस्टम की बाउंड्री के अक्रॉस ट्रांसफर हो सकती है by virtue of a temperature difference. ध्यान दीजिएगा बच्चों, अगर आपको हीट समझना है, अगर आपको हीट समझना है तो देखिए जब भी कोई एनर्जी ट्रांसफर होती है, चाहे वो वर्क हो चाहे वो हीट हो, तो कुछ न कुछ ड्राइविंग पोटेंशियल होता है। बिना ड्राइविंग पोटेंशियल के एनर्जी ट्रांसफर नहीं होती है। अगर हम हीट की बात करें कि एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम को हीट ट्रांसफर कैसे हो सकती है, तो देखिए यहां साफ-साफ लिखा हुआ है कि heat can be transferred across the boundary of a system by virtue of temperature difference. अगर दो सिस्टम के बीच में टेम्परेचर डिफरेंस है, मैंने इस लाइन को अंडरलाइन कर दिया, बहुत ध्यान से समझिएगा। अगर दो सिस्टम के बीच में टेम्परेचर डिफरेंस है तो वही यहां पर ड्राइविंग पोटेंशियल का काम करता है, वही हीट को फ्लो कराने का काम करता है। अगर दो सिस्टम के बीच टेम्परेचर डिफरेंस नहीं है तो वहां पर किसी तरह का कोई हीट फ्लो नहीं करेगा। जैसे लेट सपोज, मान लीजिए एक सिस्टम यहां पर ये है और इस सिस्टम का तापमान है T1, और दूसरा सिस्टम मान लीजिए ये है, इस सिस्टम का तापमान है T2, और मान लीजिए T1 is greater than T2, तो T1 से हीट फ्लो करेगी T2 की तरफ, T1 से T2 की तरफ हीट फ्लो करेगी, क्योंकि दोनों के बीच एक ग्रेडियंट है ना, एक डिफरेंस है, टेम्परेचर डिफरेंस है। अगर आपको अभी भी नहीं समझ में आ रहा है तो इसको और आसान कर लेते हैं। मान लीजिए ये है 50 डिग्री सेंटीग्रेड और मान लीजिए ये है 40 डिग्री सेंटीग्रेड। तो अब देखिए अगर यहाँ आप डेल्टा टी निकालेंगे, यहाँ डेल्टा टी निकालेंगे तो क्या लिखेंगे, T one minus T two, और 50 में 40 घटाएंगे तो कितना बचेगा, 10। ये जो 10 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर डिफरेंस है, ये जो 10 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर डिफरेंस है बच्चों, यही हीट फ्लो कराने का ड्राइविंग पोटेंशियल है, अर्थात कारण है। जब भी कोई चीज, जब भी एनर्जी फ्लो करती है, जब भी हीट फ्लो करता है, there must be a driving potential. अगर ड्राइविंग पोटेंशियल नहीं है तो वहां पर हीट नहीं फ्लो करेगा, और हीट के फ्लो होने के लिए हमारे लिए ड्राइविंग पोटेंशियल का काम कौन करता है, टेम्परेचर डिफरेंस। यहां T1 से T2 हीट तब तक फ्लो करेगी जब तक T1 बड़ा है T2 छोटा है। अगर एक ऐसी कंडीशन आ गए, आ, आ गई कि दोनों आपस में बराबर हो जाएं, T1 बराबर T2 हो जाएं, तो अगर आप डेल्टा टी के फॉर्मूला, डेल्टा टी का फॉर्मूला क्या होता है, T1 माइनस T2, अगर आप T1 T2 दोनों बराबर हो जाएंगे तो डेल्टा टी का मान जीरो हो जाएगा, और डेल्टा टी का मान जैसे ही जीरो होगा ड्राइविंग पोटेंशियल जीरो हो गया, और जैसे ही ड्राइविंग पोटेंशियल खत्म हो गया, जीरो हो गया, वैसे ही हीट का ट्रांसफर होना रुक जाएगा। तो हीट केवल तभी ट्रांसफर होगी जब आपके पास क्या है, डेल्टा टी की कुछ न कुछ वैल्यू है, डेल्टा टी की कुछ वैल्यू है तभी हीट ट्रांसफर होगा। अगर डेल्टा टी की वैल्यू जीरो हो गई तो वहां पर कभी कोई हीट ट्रांसफर नहीं होगा। तो हीट ट्रांसफर के लिए ड्राइविंग पोटेंशियल का काम कौन करता है, टेम्परेचर डिफरेंस, या जिसे हम कहते हैं डेल्टा टी। तो यहां से अगर हम हीट की परिभाषा को देखें, अगर हम हीट की परिभाषा को देखें तो हीट क्या है बच्चों, heat is the kind of energy, heat is a kind of energy that is transferred across the boundary by virtue of temperature difference. मुझे उम्मीद है कि यह बात आपको समझ में आ गई होगी। Note, in case of heat transfer, मैंने इसी बात को देखिए फिर से लिखा है, जो बात सबसे इंपॉर्टेंट है उसे हम लोग बार-बार इसलिए लिखते हैं ताकि वो दिमाग में आपके बिल्कुल घर कर जाए। फिर से क्या लिखा है, फिर से ये लिखा है कि in case of heat transfer driving potential, driving potential is temperature difference. Driving potential कौन है बच्चों, ड्राइविंग पोटेंशियल है डेल्टा टी। अगर डेल्टा टी नहीं होगा तो वहां पर हीट फ्लो नहीं करेगा। अगर डेल्टा टी का मान जीरो हो जाए तो हीट फ्लो नहीं करेगा। इस बात को मैंने फिर यहां लिखा है, means no temperature difference no heat transfer. अगर कहीं पर टेम्परेचर डिफरेंस नहीं है तो वहां पर हीट का ट्रांसफर नहीं होगा। हीट का ट्रांसफर वहीं होगा बच्चों जहां टेम्परेचर डिफरेंस है। और सामान्यतया सामान्य कंडीशंस में हीट हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की ओर फ्लो करती है। हीट का जो फ्लो होगा, हीट कहां से कहां फ्लो होगा, हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की ओर फ्लो करेगा। सामान्यतया, सामान्यतया हीट कहां से कहां फ्लो करती है बच्चों, हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की तरफ। कहां से कहां फ्लो करती है, हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की तरफ। लेकिन हम आपको सेकेंड लॉ ऑफ THERMODYNAMICS जब पढ़ाएंगे तो बताएंगे कि हीट का फ्लो लोअर से हायर भी हो सकता है। ये एक सामान्य कंडीशंस हैं। जब रेफ्रिजरेशन आपको पढ़ाएंगे, जब आपको एयर कंडीशनिंग पढ़ाएंगे, जब आपको हीट पंप पढ़ाएंगे, तो वहां आपको बताएंगे कि यार हीट का फ्लो लोअर से हायर भी हो सकता है। लेकिन सामान्यतया जो हीट है वो कैसे फ्लो करती है, हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर। हायर टेम्परेचर मान लो T1 है, लोअर मान लो T2 है, तो T1 से हीट कहां जाएगी, T2। और जब तक ये बड़ा है T2 से तभी तक हीट फ्लो करेगी। जैसे ही दोनों बराबर हुए हीट का फ्लो रुक जाएगा।
तो ड्राइविंग पोटेंशियल कौन है, कौन फ्लो करा रहा है? डेल्टा टी। डेल्टा टी का कुछ न कुछ मान जरूर होना चाहिए। Delta T should not be equal to zero. अगर डेल्टा टी जीरो हो गया बच्चों तो वहां पर हीट फ्लो नहीं करेगा, और ये एकदम करेक्ट बात है। तो मुझे लगता है इस कॉन्सेप्ट से आप परिचय हो गया होगा। आगे चलते हैं। अब देखिए, हीट के फ्लो करने के तीन मोड्स होते हैं। एक मोड्स है कंडक्शन, दूसरा है कन्वेक्शन, तीसरा है रेडिएशन। इससे पहले मैं आपको कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन पढ़ाऊं, मैं आपको एक कॉन्सेप्ट और समझाना चाहता हूं। एक स्टूडेंट ने हमसे क्वेश्चन किया कि सर THERMODYNAMICS में, अभी हम लोग इस पे आएंगे बेटा, अभी हम लोग इस पे आएंगे, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन पे हम लोग अभी आएंगे थोड़ी देर बाद। जरा उससे पहले मैं एक कॉन्सेप्ट आपको और समझाना चाहता हूं। एक स्टूडेंट ने हमसे प्रश्न किया कि सर THERMODYNAMICS में, THERMODYNAMICS में आपने पहली क्लास से आप बता रहे हैं कि हम लोग हीट के बारे में खूब सारी चीजें पढ़ते हैं, हम लोग हीट के बारे में खूब सारा पढ़ते हैं। तो हीट के बारे में जब इतना हम THERMODYNAMICS में पढ़ ले रहे हैं तो आप कह रहे हैं कि अभी एक सब्जेक्ट और पढ़ना है जिसका नाम है हीट ट्रांसफर। तो सर इस सब्जेक्ट में फिर क्या पढ़ेंगे? जो THERMODYNAMICS में हीट पढ़ रहे हैं उस हीट का क्या मतलब है, और जो हीट हम पढ़ेंगे हीट ट्रांसफर में इसका क्या मतलब है? क्या दोनों सेम है कि अलग-अलग हैं? देखो बेटा, जो हम लोग THERMODYNAMICS में पढ़ते हैं वो हम पढ़ते हैं हीट, और जो हीट ट्रांसफर में हम पढ़ेंगे, जो हीट ट्रांसफर में हम पढ़ेंगे वो पढ़ते हैं हम लोग रेट ऑफ हीट ट्रांसफर। क्या हम पढ़ेंगे? रेट ऑफ हीट ट्रांसफर। और इसमें हम क्या पढ़ते हैं? केवल हीट ट्रांसफर। THERMODYNAMICS में केवल आप हीट पढ़ते हो, यानी THERMODYNAMICS में आप खाली ये पढ़ते हो कि एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम को हीट दिया गया किलो जूल में। इसको हम कहां पढ़ेंगे? किलो जूल में। एक सिस्टम ने दूसरे सिस्टम को हीट दिया तो किसमें देगा? किलो जूल में। लेकिन यहां पर रेट ऑफ हीट ट्रांसफर में हम पढ़ेंगे, रेट ऑफ हीट ट्रांसफर में हम पढ़ेंगे कि कितने समय में हीट ट्रांसफर हुआ, कितने समय में हीट ट्रांसफर हुआ, अर्थात यहां हम पढ़ेंगे किलो जूल पर सेकेंड। यहां हम टाइम को, टाइम के रिस्पेक्ट में हीट ट्रांसफर पढ़ेंगे, और किलो जूल पर सेकेंड के शायद वॉट भी कहते हैं, आप जानते होंगे, जो भी है।
लेकिन हमारा उद्देश्य है कि इन दोनों सब्जेक्ट में अंतर क्या है, आप ये समझिए। आपने कहा सर THERMODYNAMICS में हम हीट ही पढ़ेंगे, खूब सारी हीट पढ़ेंगे। फिर आप कह रहे हो कि सर हम अलग से एक सब्जेक्ट पढ़ेंगे जिसका नाम हीट ट्रांसफर है, तो इस सब्जेक्ट को हम क्यों पढ़ेंगे, क्या अंतर है? अंतर यह है बेटा कि THERMODYNAMICS का जो हीट है वो केवल आपको वैल्यू को बताता है, हीट ट्रांसफर को बताता है, किलो जूल में उसको पढ़ते हैं। लेकिन जो आपका हीट ट्रांसफर में पढ़ेंगे हम हीट, वो rate of heat transfer with respect to the time बताता है, जिसमें हम किलो जूल पर सेकेंड में पढ़ेंगे। तो ये कॉन्सेप्ट है हमारा हीट ट्रांसफर। हीट ट्रांसफर जब पढ़ाऊंगा आपको तो बहुत डिटेल में बातचीत होगी, अभी तो हमारा THERMODYNAMICS चल रहा है। जैसे हीट ट्रांसफर में क्या पढ़ेंगे, अगर एक मैं और आपको एग्जांपल दूं, मान लीजिए सिस्टम है, मान लीजिए सिस्टम है, ये क्या है बच्चों, सिस्टम है। मान लीजिए इस सिस्टम का टेम्परेचर कितना है, 200 डिग्री सेंटीग्रेड, और ये सिस्टम लगातार, ये सिस्टम लगातार हीट रिजेक्ट कर रहा है, लगातार हीट रिजेक्ट कर रहा है। तो धीरे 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 करते करते एक समय ऐसा आएगा ना कि इस सिस्टम का टेम्परेचर कितना हो जाएगा, चलो मान लो 150 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा। भाई 200 पे है, लगातार हीट बाहर निकल रही है तो टेम्परेचर घट जाएगा ना, तो एक समय पर इसका टेम्परेचर कितना हो जाएगा, 150 हो जाएगा। अगर हमें निकालना हो कि वो समय कौन सा है, कितने देर में, एक घंटे में, आधे घंटे में, 10 मिनट में, 5 मिनट में, कितनी देर बाद इसका तापमान इतना हो जाएगा या कितनी देर में कितना हीट ट्रांसफर हुआ, अगर ये सब चीजें निकालनी है तो THERMODYNAMICS हमें कोई इंफॉर्मेशन नहीं देगा। इसकी इंफॉर्मेशन कौन देगा, हीट ट्रांसफर। तो मुझे लगता है इतना आप समझ गए हैं। जब बाकी चीज़ें मैं हीट ट्रांसफर पढ़ाऊंगा या हीट ट्रांसफर की भी डेमो वीडियोस मैं अपलोड करूंगा तो मैं आपको उसको और डिटेल में बताऊंगा। अब तीन बहुत बेसिक बातें आपके सामने लिखी हुई हैं, एक है कंडक्शन, दूसरा है कन्वेक्शन, तीसरा है रेडिएशन। इसको समझना बहुत ज़रूरी है। बच्चे जानते नहीं कंडक्शन क्या है, कन्वेक्शन क्या है, रेडिएशन क्या है। देखिए तीनों में हीट ट्रांसफर होना है, तीनों में हीट ट्रांसफर होना है। मैं इसको समझाने के लिए एक छोटा सा एग्जाम्पल ले रहा हूं और उसी एग्जाम्पल से आप तीनों समझ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलिए मान लीजिए, मान लीजिए यहां पर ये कोई लड़का है जिसका नाम है ए, और यहां पर कोई लड़का है जिसका नाम है बी।
और इसके बीच में कई सारे लड़के और हैं, मान लीजिए कई सारे लोग और हैं, और ए के पास, ए के पास कोई एक मोबाइल फोन है या बुक है, उसे बी को देना है, ठीक है। चलिए ए के पास मान लीजिए क्या है, कोई बुक है, चलो बुक मान लेते हैं, और इस बुक को हमें किसको देना है, बी को देना है। अब देखिए हम कितने तरीके से इस बुक को ए से लेकर के हम बी तक पहुंचाएंगे, ध्यान दीजिएगा कितने तरीकों को हम अडॉप्ट करेंगे, उन्हीं तरीकों के आधार पे कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन आपको समझ में आ जाएगा। एक तरीका ये हो सकता है कि ये बुक हमारे हाथ में अगर कोई है, मैं बुक ले लेता हूं आपको दिखाने के लिए, मान लीजिए ये बुक हमारे हाथ में है, ये कॉपी हमारे हाथ में है, ये मान लीजिए है। एक तरीका ये है कि कॉपी हमने बगल वाले को दिया, बगल वाले ने दूसरे वाले को दिया, दूसरे वाले ने तीसरे वाले को दिया, सबने अपनी अपनी कॉपी इस तरह से ट्रांसफर करते गए, इस तरह से ट्रांसफर करते गए। इस तरीके में ध्यान दीजिएगा, इस तरीके में कोई मॉलिक्यूल अपने स्थान से मूव नहीं करेगा, एक खुद चल करके बी तक नहीं आया, आप इस बात को ध्यान दीजिएगा, ए खुद चल करके बी तक नहीं आया, ए ने अपना जो कॉपी था वो दिया इसको, इसने दिया इसको, इसने दिया इसको, और फाइनली कॉपी कहां पहुंच गई, बी के पास। लेकिन ए खुद नहीं मूव किया है, इस बात को ध्यान दीजिएगा, मूव नहीं करना, हम ऐसे खड़े हैं, हमने अपनी कॉपी दी इनको, इन्होंने इनको, इन्होंने इनको, और ऐसे करते करते कहां पहुंच गया, बी के पास। अगर हम इस तरीके को अपनाते हैं तो इसे हम कहते हैं कंडक्शन। कंडक्शन यही है, कंडक्शन यही तरीका है जिसकी अभी हम बात कर रहे थे। कंडक्शन में हर एक मॉलिक्यूल देखिए पार्टिसिपेट कर रहा है, ये मॉलिक्यूल भी पार्टिसिपेट कर रहा है, ये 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 हर एक मॉलिक्यूल हमने दिया, बगल वाले ने दिया, बगल वाले ने दिया, हर एक molecule, each and every molecule is participating in the conduction. अगर हीट का फ्लो इस तरह कराया जाए, हमने लड़कों को हटा करके अगर हम इसको मॉलिक्यूल मान लें, मान लीजिए हमारा ये मॉलिक्यूल वन है, चलिए इसको हम लड़कों को हटा देते हैं, हम मॉलिक्यूल मान लेते हैं, ये हमारा मॉलिक्यूल वन है, मॉलिक्यूल टू है, मॉलिक्यूल थ्री है, मॉलिक्यूल फोर है, और मान लीजिए ये मॉलिक्यूल ए है, ये मॉलिक्यूल बी है, और इसके पास हीट है और इस तक पहुंचानी है, तो ये अपनी हीट किसको देगा, इसको देगा, ये इसको देगा, ये इसको देगा, ये इसको देगा। इस प्रक्रिया में कोई अपने स्थान से हिलेगा नहीं, खुद स्वयं नहीं मूव करेंगे, केवल हम हीट को ट्रांसफर करते जाएंगे। अगर हम इस विधा से, अगर हम इस तरीके से हीट ट्रांसफर करें तो यह विधा, यह तरीका क्या कहलाता है? कंडक्शन। कंडक्शन में आप देख रहे हैं कि कंडक्शन में अगर हम लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं कि ईच मॉलिक्यूल, हम क्या लिख सकते हैं, each molecule is participating, each molecule is participating in conduction. Conduction में हर एक मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट कर रहा है, हर एक मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट कर रहा है। अर्थात ये कहां घटित हो रहा है, ये फिनोमेना जो कंडक्शन के फिनोमेना है ये कहां पर हो रही है, ये मॉलिक्यूलर लेवल पे हो रही है। ये कहां हो रही है? मॉलिक्यूलर लेवल पर। इसके बारे में हम सेकंड पॉइंट क्या लिख सकते हैं, ये कहां होती है? मॉलिक्यूलर लेवल पर। मॉलिक्यूलर लेवल, कंडक्शन की जो फिनोमिना है कहां होती है? मॉलिक्यूलर लेवल पर। मॉलिक्यूलर लेवल मतलब उसके माइक्रोस्कोपिक लेवल पर। इसको हम एक नया शब्द दे सकते हैं, ये कहां हो सकती है? माइक्रोस्कोपिक लेवल पर। ये सब JE के क्वेश्चन हैं, तीनों JE के क्वेश्चन आपके हैं, JE ए में सब में आए हैं कि कंडक्शन में क्या हर एक मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट करता है? जी हाँ, ये क्वेश्चन पूछ सकता है। कंडक्शन मॉलिक्यूलर लेवल पर होता है कि मॉलिक्यूलर लेवल पे नहीं होता है? मॉलिक्यूलर लेवल पे होता है, because each and every molecule is participating in the phenomena of conduction. क्या ये मैक्रोस्कोपिक फिनोमेना है कि माइक्रो? माइक्रो मतलब स्मॉल, छोटा, सूक्ष्म, और मैक्रो मतलब बड़ा। तो ये माइक्रोस्कोपिक है कि माइक्रो? ये माइक्रोस्कोपिक है। तो ये कुछ बातें थी कंडक्शन के बारे में। अब आइए बात करते हैं कन्वेक्शन के बारे में। अब देखिए हमने क्या कहा था, अभी रेडिएशन को हम लास्ट में बात करेंगे और रेडिएशन की बात इतने में हो जाएगी, जगह है उतना। कन्वेक्शन की हमने क्या कहा था कि एक बंदा यहां पर है ए और यहां पे दूसरा बंदा है बी, और ए से बुक बी तक पहुंचानी है, और इनके बीच बहुत सारे और मॉलिक्यूल हमने लिए थे, ये सब किताब लेके जा रहे थे ऐसे ऐसे, और उस प्रोसेस का नाम हमने कंडक्शन कहा था। अब ये चीज ना हो, ये चीज ना हो, ए खुद जाकर के बी को बुक दे दे, ए खुद जाकर के मूव करके, अर्थात यहां पे देखिए वहां मूव नहीं कर रहा था, यहां मूव कर रहा है। ए खुद मूव करके अगर बी को दे दे बुक, तो उस फिनोमिना को हम क्या बोलेंगे? कन्वेक्शन। इसको और सिंपल तरीके से दिखाना चाहें तो आप ऐसे दिखा सकते हैं कि मान लीजिए यहां पर ए है और ए ने बी को खुद ही किताब दे दिया।
तो यहां मूवमेंट हुआ, मूवमेंट का मतलब क्या होता है, यहां फ्लो हुआ, यहां फ्लो हुआ। तो यहां हीट ट्रांसफर किस तरह से हुआ, फ्लो के द्वारा। यहां कैसे हुआ, फ्लो के द्वारा। और यहां पर फ्लो के द्वारा नहीं हो रहा था, यहां खुद नहीं जा रहा था। अब यहीं से एक क्वेश्चन निकल के आ जाएगा JE का, कन्वेक्शन में फ्लो के द्वारा हीट ट्रांसफर होता है, और फ्लो कहां हो सकता है, फ्लो केवल लिक्विड में हो सकता है और गैस में हो सकता है, सॉलिड में फ्लो नहीं हो सकता। तो कन्वेक्शन भी कहां हो सकता है, कन्वेक्शन केवल लिक्विड में होगा या फिर सॉलिड में। आपसे कोई पूछे कि कन्वेक्शन की फिनोमेना क्या सॉलिड में हो सकती है, नहीं, ये कहां होगी, लिक्विड में और गैसेस में, क्योंकि सॉलिड में फ्लो नहीं है ना, और इस फिनोमेना में फ्लो होना जरूरी है। कंडक्शन कहां हो सकता है, कंडक्शन आपका लिक्विड में भी हो सकता है, सॉलिड में भी हो सकता है और आपका गैस में भी हो सकता है। लिक्विड, सॉलिड, गैस तीनों में कंडक्शन हो सकता है, लेकिन कन्वेक्शन केवल और केवल लिक्विड में होगा और गैस में होगा, सॉलिड में कंडक्शन नहीं होगा। सॉलिड में कंडक्शन नहीं होगा क्योंकि यहां फ्लो होना जरूरी है। मुझे लगता है बात आपको समझ में आ गई है। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो उसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, तो मैं इसको मिटा दे रहा हूं। तो कंडक्शन क्लियर हो गया, कन्वेक्शन क्लियर हो गया। अब आते हैं रेडिएशन पे। उसी एग्जाम्पल को फिर से लेते हैं। यहां पर कोई ए है, यहां पर कोई बी है। ए से बुक बी तक जानी थी, एक बार कंडक्शन में बीच में कुछ लोगों ने पार्टिसिपेट किया था, दूसरे वाले में क्या कहा, ये खुद गया था। अब ये खुद ना जाए, मान लो ये खुद ना जाए, ये बुक यहां से फेंक दे उसको, बी को ऐसे बुक उसने फेंक दिया और बी ने कैच कर लिया, तो ये खुद नहीं गया तो कन्वेक्शन नहीं हुआ, इसने किसी और को नहीं दिया तो कंडक्शन नहीं हुआ। ये जो फेंक के देने वाला तरीका है इसे हम कहते हैं रेडिएशन। क्या कहेंगे इसे हम लोग, रेडिएशन। क्या बोलेंगे, रेडिएशन। अब मुझे बताइए, एक बार क्वेश्चन आया JE में, JE में एक बार क्वेश्चन आया कि कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन में फास्टेस्ट प्रोसेस कौन सा है जो सबसे तेज हो सकता है। मुझे लगता है आप जवाब खुद दे सकते हैं। बुक देने का सबसे फास्टेस्ट तरीका कौन सा है? भाई कंडक्शन में तो बगल बगल देना पड़ेगा, कन्वेक्शन में खुद जाना पड़ेगा, रेडिएशन में उसने फेंक के दे दिया। तो अगर हम मोड्स ऑफ हीट ट्रांसफर की बात करें और fastest modes of heat transfer की बात करें तो वो क्या है, रेडिएशन। तो देखिए कॉन्सेप्ट के साथ साथ क्वेश्चंस भी आपके JEE IS GATE के निकलते चले जा रहे हैं। मेरी कोशिश है कि मैं सब चीज़ कवर कर दे रहा हूं, फिर भी अगर कोई बात ना समझ में आए तो मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं।
और आप इस वीडियो को शेयर करिए, बहुत सारे दोस्तों तक अपने पहुंचाइए। Make My Career का यूट्यूब चैनल आप सब्सक्राइब कर लीजिए। Make My Career का एप्लीकेशन जब आ, का लिंक आपको वहां मिल जाएगा, उसे आप डाउनलोड कर लीजिए। और आपको वीडियो कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। आपका एक कमेंट हम लोगों के लिए बहुत उत्साह देता है। आपके कमेंट्स हमें प्रेरित करते हैं कि हम इसको और अच्छा कर पाएँ। और किसी चीज़ पे आप चाहते हैं वीडियो, कोई ऐसा पर्टिकुलर टॉपिक जो आपको न समझ में आता हो, बताइए, हम उस पर भी वीडियो आपको बना के देंगे। तो कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन की बात यहाँ पूरी होती है। अब आइए कुछ बातें करेंगे हम लोग, हीट को और डिटेल में ले चलते हैं। तीन टर्म्स जानना जरूरी है हीट से संबंधित, heat capacity, specific heat capacity और लेटेंट हीट। हीट कैपेसिटी क्या है, देखिए समझिए पहले। आप जानते हैं कि कोई भी बॉडी है, कोई बॉडी है, कोई सिस्टम है, आप जानते हैं कि अगर आप इसको हीट देंगे, आप जानते हैं अगर आप इसको हीट देंगे तो इसका टेम्परेचर बढ़ेगा। बोलो यार, दो डिग्री सेंटीग्रेड, पाँच, दस, कुछ भी। हम केवल उतनी हीट दें, हीट की वह वैल्यू, हीट की वह वैल्यू जो इस बॉडी के टेम्परेचर को एक डिग्री सेंटीग्रेड या फिर एक केल्विन बढ़ा दे। हीट की वह वैल्यू जो इस बॉडी के टेम्परेचर को एक डिग्री सेंटीग्रेड या एक केल्विन बढ़ा दे, उसे हम हीट कैपेसिटी कहते हैं। हीट कैपेसिटी हीट की वह मात्रा है, हीट कैपेसिटी हीट की वह मात्रा है जो किसी बॉडी के टेम्परेचर को एक डिग्री सेंटीग्रेड या एक केल्विन बढ़ा दे, उसे हम हीट कैपेसिटी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, मैंने फॉर्मूला लिख दिया है, डेफिनेशन वही जो मैंने हिंदी में बोला है वही अंग्रेजी में लिखी गई है, आप नोट कर सकते हैं। अब हम जानते हैं स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्या होती है। इसको हम लोग स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कहते हैं, या इसको जनरली हम लोग क्या बोलते हैं, स्पेसिफिक हीट। इसको हम सी से डिनोट करते हैं। अब देखिए बॉडी वही है, बॉडी वही है, पहले पूरी बॉडी थी, अब हमने इसको कैलकुलेट करना है यूनिट मास के लिए, या यूं कहें कि हीट कैपेसिटी को ही अगर हम यूनिट मास के लिए कैलकुलेट करना चाहें, अगर हम पूरे मास के लिए नहीं, हम केवल इसमें से एक केजी मास को देखना चाहें, यूनिट मास पर कैलकुलेट करना चाहें, तो जितना हीट हमें देना पड़ेगा एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान को बढ़ाने के लिए, उसे हम क्या कहेंगे, स्पेसिफिक हीट।
यानी किसी बॉडी का टेम्परेचर उसके यूनिट मास का टेम्परेचर, किसी बॉडी के यूनिट मास का टेम्परेचर एक के डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए जितने हीट की आवश्यकता होती है उसे स्पेसिफिक हीट कहते हैं। पूरे बॉडी का तापमान बढ़ाने के लिए जितने हीट की आवश्यकता होती है उसे हीट कैपेसिटी कहते हैं, और बॉडी के यूनिट मास का तापमान बढ़ाने के लिए जितने हीट की आवश्यकता होती है उसे स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कहते हैं। इसको सरल भाषा में आप यूं भी कह सकते हैं कि अगर हम हीट कैपेसिटी को यूनिट मास के लिए कैलकुलेट करें तो वो क्या बन जाता है, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। देखिए हीट कैपेसिटी और स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी में क्या अंतर है, केवल मास से डिवाइड किया गया है, बाकी फॉर्मूला तो सेम है। तो ये है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। आगे बढ़ते हैं। Some important points about specific heat capacity. ये पॉइंट्स जानना आपके लिए बहुत जरूरी है बेटा, बिकॉज आप ना फॉर्मूला रटते हैं, आप थ्योरी रटते हैं, आप, आप फील नहीं कर पाते। और आपसे कोई फिजिकली महसूस करने की बात बोले, जब तक फिजिकली आप महसूस नहीं कर पाएंगे कॉन्सेप्ट को, तब तक बहुत लंबा आप काम नहीं कर पाएंगे, आप बड़े एग्जाम्स क्रैक नहीं कर पाएंगे। आइए मैं समझाता हूं स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी को आप प्रैक्टिकली फील कैसे करेंगे। देखिए, basically specific heat capacity is the absorbing capacity, is the absorbing capacity of the material. Basically, specific heat capacity is the heat absorbing capacity of the material. कोई भी मटेरियल, कोई भी मटेरियल कितना हीट एब्जॉर्ब कर सकता है अपने अंदर, कितना मट-, अ, कोई भी मटेरियल कितना अमाउंट ऑफ हीट अपने अंदर एब्जॉर्ब कर सकता है, उसी की वैल्यू है स्पेसिफिक हीट। भाई मैं एक मटेरियल हूं, मेरी हीट एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी कुछ और है, आपकी कुछ और है, आपकी कुछ और है, आपकी कुछ और है। हर मटेरियल की स्पेस, हर मटेरियल की हीट एब्जॉर्ब करने की जो कैपेसिटी है ना, वो अलग-अलग है। और उसी कैपेसिटी के बारे में कौन बताता है, हमें बताता है स्पेसिफिक हीट। आपसे कोई इंटरव्यू में पूछे, कहीं एग्जामिनेशन में पूछे कि स्पेसिफिक हीट का फिजिकल सिग्निफिकेंस बताइए, इसका भौतिक महत्व कहाँ है, आप समझाएंगे कैसे? आप समझाइए कि हर बॉडी कुछ न कुछ अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब करने की क्षमता रखता है। कौन सी बॉडी कितना हीट एब्जॉर्ब कर सकती है, इसका पता हम कहां से लगा सकते हैं? स्पेसिफिक हीट के दिए हुए मान से, स्पेसिफिक हीट के दी हुई वैल्यू से। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं आपको एग्जांपल दिखा रहा हूं। देखिए, अगर हम एयर की बात करें तो एयर की स्पेसिफिक हीट होती है 1.05 किलो जूल पर केजी केल्विन। कितनी होती है? 1.05 किलो जूल पर केजी केल्विन।
इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अगर हम एयर ले लें, क्या ले लें, एयर ले लें, तो एयर की, एयर जो है वो एक दशमलव जीरो जीरो पांच किलो जूल हीट को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी रखता है। ये हीट एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी है, मैंने डिटेल लिखा भी है। This shows that one KG of air, अगर एक केजी एयर ले लें, absorb 1.05 kilo joule of heat. अगर हम एक केजी एयर ले लें तो ये एक KG air will absorb one point zero five zero zero five kilo joule heat to increase the temperature of air by 1 degree centigrade. भाई स्पेसिफिक हीट यही तो है ना कि हीट लेकर के यूनिट मास का टेम्परेचर, एक केजी का टेम्परेचर कितना बढ़ाएगा, <coughs> सॉरी एक डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ाएगा। तो अगर आपने एक केजी एयर लिया है तो वो एक केजी एयर, एक केजी एयर, एक केजी एयर एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान को बढ़ाने के लिए कितनी हीट लेगा, 1.005 किलो जूल पर केजी। कितना लेगा, 1.005 किलो जूल पर केजी। कोई दूसरा मटेरियल है वो अपने एक केजी को, मान लो वाटर है, जैसे हमने एग्जांपल लिया है, मान लो वाटर है, एयर की जगह हमने क्या ले लिया, वाटर। तो वाटर की ही स्पेसिफिक हीट कितनी है, 4.18। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है बेटा कि एक केजी वाटर ले लें, कितना वाटर लें, एक केजी अगर हम वाटर ले लें, कितना वाटर लेंगे, एक केजी। देखिए एक केजी की शर्त जरूरी है ना कि स्पेसिफिक हीट डिफाइन ही किसके लिए है, यूनिट मास के लिए, यूनिट मास के लिए। तो अगर हम एक केजी वाटर ले लें और इसका तापमान में हम कितना वृद्धि चाहते हैं, एक डिग्री सेंटीग्रेड, तो हमें कितनी हीट देनी पड़ेगी, हमें देनी पड़ेगी 4.18 किलो जूल। अब यहां से अंतर समझिएगा कि देखिए एयर को एक केजी एयर, एक केजी एयर का तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए 1.005 किलो जूल हीट देनी पड़ रही है, और वाटर एक डिग्री सेंटीग्रेड, एक केजी वाटर का तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए कितना हीट दे रहे हैं, 4.18। तो हर प्रॉपर्टी, हर मटेरियल की प्रॉपर्टी देखिए अलग अलग आ रही है ना, एयर कुछ और वैल्यू है, वाटर की कुछ और वैल्यू है। ये सब हमें कौन बता रहा है, ये सब बता रहा है हमें स्पेसिफिक हीट। तो स्पेसिफिक हीट आपको क्या बताता है, स्पेसिफिक हीट आपको बताता है कि किसी भी मटेरियल की हीट एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी क्या है।
अगर हम गैसेस की बात करें तो स्पेसिफिक हीट जो है दो प्रकार की होती हैं। लिक्विड सॉलिड की भी बात करेंगे डिटेल में अपनी क्लासेस में। यहाँ पे आपको इतना बताना बहुत है कि हम लोग गैसेस की बात करें अगर तो दो प्रकार की स्पेसिफिक हीट होती हैं, एक का नाम है सीपी, एक सीवी। बस यही आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना ही इंपॉर्टेंट है, तो जबरदस्ती डेप्थ में जाने का कोई मतलब नहीं है। अगर सीपी और सीवी को देखें, ये कुछ पॉइंट्स हैं, मैं आपको ये कहूंगा कि आप इनको क्या कर लीजिए, लर्न बाय हार्ट, आप इनको याद कर लो बेटा, रट लो बिल्कुल, आपको हालांकि पढ़ते पढ़ते खुद समझ में आ जाएगा। सीपी का मान हमेशा सीवी से बड़ा होता है, CP is always greater than CV. जब फर्स्ट लॉ पढ़ाएंगे तो प्रूफ करके दिखाएंगे। CP minus CV equal to R होता है और इसको हम लोग मेयर्स फॉर्मूला भी कहते हैं, मेयर्स फॉर्मूला। सीपी को सीवी से जब डिवाइड करेंगे तो गामा मिलता है, क्या मिलेगा? गामा। और गामा का नाम क्या है? एडियाबेटिक इंडेक्स। क्या बोलेंगे? एडियाबेटिक इंडेक्स। और देखिए सीपी की वैल्यू हमेशा सीवी से बड़ी है, तो सीपी अपॉन सीवी करेंगे। भाई ये वैल्यू बड़ी है, ये वैल्यू छोटी है, तो हमेशा ये बड़ी वैल्यू ऊपर है और ये वैल्यू छोटी है, तो सीपी अपॉन सीवी करेंगे तो ये जो वैल्यू आएगी, ये जो वैल्यू आएगी ये ग्रेटर देन वन आएगी ना, और ये वैल्यू ही क्या है? गामा। तो गामा का मान हमेशा एक से बड़ा होता है। क्यों? क्योंकि सीपी का मान सीवी से बड़ा होता है और गामा सीपी बटे सीवी तो होता है। तो value of gamma, value of gamma is always greater than one, value of gamma is always greater than one. Gamma का मान अलग अलग गैसों के लिए अलग अलग होता है, गामा का मान अलग अलग गैसों के लिए अलग अलग होता है। आप एयर का याद कर लीजिए, एयर के लिए 1.4 होता है। मैं आपको बाद में बताऊंगा मोनोएटॉमिक के लिए, ट्राई एटॉमिक के लिए, ट्राई एटॉमिक के लिए, लेकिन एयर का आप याद रखिए, गामा का मान एयर के लिए 1.4 होता है और गामा की वैल्यू हमेशा एक से बड़ी होती है। क्यों एक से बड़ी होती है? क्योंकि गामा इज इक्वल टू होता है सीपी अपॉन सीवी, और सीपी बड़ा है, सीवी छोटा है, बड़ी संख्या में छोटी संख्या से डिवाइड करोगे तो हमेशा ग्रेटर देन वन वैल्यू आए। तो ये कुछ छोटी छोटी बातें थी जिनके बारे में हम लोगों ने जाना। लास्ट में एक आ, हम लोग लेटेंट हीट को जानेंगे कि लेटेंट हीट क्या होता है। देखिए, अगर हीट टेम्परेचर को न बढ़ाए न घटाए, बल्कि केवल there will be change of state, state change कर दे तो उसे हम लेटेंट हीट कहते हैं। जैसे आइसक्रीम है ना, तो आइसक्रीम को हम क्या करें, हम हीट कर दें तो आइसक्रीम क्या हो जाएगी, हीट करने के बाद वो गर्म नहीं हो जाएगी, पिघल जाएगी, उसका अवस्था परिवर्तन हो जाएगा, वो सॉलिड से लिक्विड में आ जाएगी, इसे हम लेटेंट हीट कहते हैं।
लास्ट में कुछ छोटी छोटी बातें और आपके लिखी गई हैं, लास्ट स्लाइड है। Some important points about heat. Heat भी एक तरह का पाथ फंक्शन है, जैसे वर्क पाथ फंक्शन है वैसे ही हीट भी क्या है, पाथ फंक्शन। और कोई भी चीज, अच्छा हीट भी क्या है आपका, बाउंड्री फिनोमिना है। आप मेरा वर्क ट्रांसफर का वीडियो जरूर देखिएगा, वहां मैंने खूब समझाया है कि बाउंड्री फिनोमिना क्या होती है। तो जैसा वर्क है वैसा ही हीट भी है, और हीट भी सिस्टम की प्रॉपर्टी नहीं है। कोई भी चीज जो पाथ फंक्शन है, कोई भी चीज जो पाथ फंक्शन है वो सिस्टम की प्रॉपर्टी नहीं हो सकता है। कोई भी चीज जो पाथ फंक्शन है वो सिस्टम की प्रॉपर्टी नहीं होता है। तो प्यारे बच्चों, मेरी कोशिश थी कि मैंने हीट ट्रांसफर पे आपको बताना चाहा। ये चीज़ें जो मैंने बताई हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इसे नोट्स की तरह बना लीजिए और इनके आधार पर I S, GATE, JE, AE, R S Khurmi, D S Kumar, जो भी बुक आप लगाते हैं, आर के जैन, फॉलो करिए, आपके सारे क्वेश्चंस निकल जाएंगे। मैं फिर से कह रहा हूं आपको कि ये हमारा वीडियो कैसा लगा इसको ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। Thank you, thank you very much.